अभी जैसे आप ओपन करोगे कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। अभी इस डेमो के लिए यहाँ पे मैं जो बैंक निफ्टी इसी को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसी के किसी कॉल ऑप्शन में आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हम चलेंगे सीधा ऑप्शन चैन में। अभी गाइस यहाँ पे जो इक्यावन हज़ार सौ का कॉल ऑप्शन है इसी को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से और उसके बाद यहाँ पे हम बाय पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो ट्रेलिंग ऐसा रहता है उसको लगाने के लिए यहाँ पे आपको इंटरडे सिलेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे आपको जो ब्रेकेट वाला ऑर्डर है इसको आपको यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको लिमिट ऑर्डर सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपको ब्रेकेट ऑर्डर सिलेक्ट कर लेना है। एंड बाकी इस ऊपर आपको क्वांटिटी इंटर कर देना है कि आपको कितना क्वांटिटी में ट्रेलिंग एसएल को लगाना है। सो अभी यहाँ पे मैं डेमो के लिए एक ही लॉट को रहने दूंगा। अभी की जो ट्रेलिंग एसएल इसको लगाने के लिए यहाँ पे आपको इसको सिलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से। फिर यहाँ पे आपको गैप लेना पड़ेगा कि जो भी आपका ट्रेलिंग एसएल है कितने पॉइंट से ट्रेल होना चाहिए। सो यहाँ से आप एक पॉइंट ले सकते हो, दस पॉइंट ले सकते हो, बाकी जो भी आपका प्रीमियम रहता है उसके ऊपर भी डिपेंड हो जाता है। और गाइस यहाँ पे आपको कितने पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाना है सो वो भी आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। जैसे मुझे यहाँ पे पाँच पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाना है सो यहाँ पे मैं पाँच पॉइंट इंटर कर दिया है। और गाइस यहाँ पे आपको टारगेट भी इंटर कर देना है कि आपको कितने पॉइंट का टारगेट लगाना है। सो यहाँ पे मैंने पाँच पॉइंट का टारगेट लगा दिया है, पाँच पॉइंट का ऐसा लगा दिया है एंड जो Trailing Stop Loss है इसमें एक पॉइंट का गैप ले लिया है। सो इस तरीके से यहाँ पे पूरा डिटेल्स इंटर कर देना है। अभी इस बाय करने के लिए नॉर्मल यहाँ पे आपको स्वाइप टू बाय पे क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। सो जो भी आपका ऑर्डर रहेगा कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ब्रेकेड ऑर्डर रिसीव करके आ गया है। यहाँ पे आपको व्यू ऑर्डर पे क्लिक करना है और अभी यहाँ पे आपको ऑर्डर्स में देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पे आप देखोगे ओपन ऑर्डर दिखा रहा है। ओके गाइस यहाँ पे हमारा एक लिमिट ऑर्डर लग गया है। सो चलिए हम इस पर क्लिक करेंगे, मॉडिफाई पे क्लिक करेंगे। अभी गाइस यहाँ पे देखोगे हमने बाइंग प्राइस डाला हुआ है सत्तर पॉइंट सत्तर का और अभी इसका करंट प्राइस चालू है उन्नीस पॉइंट दस का। अभी गाइस यहाँ पे मैं उन्नीस पॉइंट पचास कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पे देखो उन्नीस पॉइंट पचास के आसपास आ गया है और यहाँ पे हम स्वाइप टू मॉडिफाई पे क्लिक करेंगे। सो जो भी हमारा ऑर्डर है मॉडिफाई भी हो गया और कंप्लीट भी हो गया है। उसके बाद यहाँ पे हम व्यू ऑर्डर पे क्लिक करेंगे। सो यहाँ पे आप देखोगे गाइस यहाँ पे हमारा टारगेट ऑर्डर भी लग गया है और गाइस यहाँ पे हमारा ट्रेलिंग एसएल भी लग गया है। अभी गाइस यहाँ पे आप देखोगे जो भी हमारा एसएल है चौदह पॉइंट पचास पे लगा हुआ है एंड जो भी कॉल ऑप्शन इसका प्राइस जैसे ही ऊपर जाएगा एल टी पे ऊपर जाएगा, सो यहाँ पे हमारा जो एसएल रहेगा एक पॉइंट से ऑटोमेटिक यहाँ पे ट्रेल हो जाएगा। यहाँ पे मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है। अभी जो भी पोजीशन इसको मैं क्लोज करूँगा तो जो भी ऑर्डर रहेगा इसमें से अगर मैं किसी को भी कैंसिल करने जाऊँगा तो यहाँ पे मेरा जो पोजीशन रहेगा क्लोज हो जाएगा। सो यहाँ पे मैं कैंसिल पे क्लिक करूँगा कुछ इस तरीके से, एस पे क्लिक करूँगा। सो यहाँ पे देखो ऑर्डर कैंसिल हो गया है और जो भी पोजीशन है ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्लोज हो गया है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो पोजीशन क्लोज हो गया है।